पूंबई के ट्राउंबे चीता के में भारती जंदा पार्टी के माध्यम से पंकर सुराना जी के नेत्रुत में यहां पे एक क्रिकेट मैच का आयोजन किया गया है जिसमें भारी संख्या में लोग सामील हुए हैं अब देख सकते हैं किस तरह यूवक यहां पे क्रिकेट सबसे पहली बात तो हम सभी के जो प्रेणा श्रोत थे स्वर्गी प्रमोध महाजन जब वह पहली बार यहां पर फाइनल में प्रमोगतिती के रूप में जब पदा रहे थे तब उन्होंने याँ पर दो ओवर बैटिंग की तब ही से हम सभी कारे करता उनको प्रेणा मिली और हम पहले श्री निवास मुरारी जी के पिता श्री सवर्गी पंडित द्रायल उपाध्या जी के नाम से यह मैंधान है तो पंडित द्रेण उपाध्या जी जिनका जो लक्ष्य समाज के अंतिम तब के तक दुखी तक सरकार की योजना और दुखी आदमी का दुख दूर करने का जो लक्ष पंडित दीन द्यायल जी ने हम सभी को दिया है उसी को आगे प्रमोज जी और हमारे सभी राष्टी नेता महाराष्ट के नेता बढ़ा रहे और तभी हम सभी कारे समराट माजी नगर सेवक और अपनी मुंबई की एक मात्र तेज तर्रार नगर सेविका अपनी भावी मा जिनोंने खासदार की पत्नी का कार्पोरेशन चुनाओं में पराभव करकर अपने विदान सभा में जो कमल का एक भारती जनता पटी का नगर सेविका के रुप में जब से वो चुन क्या है उनके विभाक के साथ साथ वो बाजू के पूरे जो पाच विबाग है अपने विदान सभा में उसमें भी उनका पूरा सहयोग रहता है और आने वाले छे दिन और यह कारेकरम यहां पर चलनने वाला है और इस कारेकरम में हमारे राष्टी नेता प यहां पर आने वाले और लगबक 10,000 लोगों के भीज में यहां पर प्राइट डिस्टिपर्शन का कारे कर्म संपन होने जा रहा है आपको बता दो कि किरकेट मैच का यह पहला दिन है और यहां पर मुख खेतरती बबलू पंचाल जी हैं भारती जंदा पार्टी के पूर्वन इनके तरफ से तुर्लामिंड रखा है और बड़ी मात्रा में खेलाड़ों की एकी मैदान बचा है चिता क्याम में सब जितने मैदान ते सब अभी मेट्रों का कार्षेड हो रहा है शिरके कमपॉंड है अभी खेलने के लिए एकी मैदान है बहुत सालों से तुला मिडिया यहां पर रखा जा रहा है गड़करिसा प्रमोज जी माजन जी मतलब मुंडे जी यहां पर बड़े-बड़े नेता है भाजब के हमारे आज चुके है आज तुर्णा में का बुद इत्यास है आज बच्चों लोगे लिए कुछ अच्छा करना है आप बच्चों लोग नशे म बोलूईंगा यह मैदान एक ही बचा है और ऐसे मैदान अपने पंके जी आपने उपर ऑफल के चिता के हम नके लिए और कौन्सा माइदान बंच सकता है जो जगा Chitagame लगân के लोगों के लोगों के लिए garden अबोच्य लोग खेलते ही है और खूर्पन टीम घ्याम की बंबई की आठ टीम और रफिक भाइय ने बुले हर साल हर साल मेडान फीज इस बना जाता में अने तो हम खाली खिलाडी लोग बाकी लोग क्या करते हैं मंडल लोग खाली पीज बना के अपना धंदा करके चले जाते हैं पन ये मैच को मैच होते हुए इधर मैधान का भी विकास किया है मैधान को लाल मत्टी डाल के पीज बना के ऐसा नहीं मट्टी लाना चार गाड़ी लाना बहुत एक गाड़ी लाके बनाना बहुत बड़ी बाद रहे दी पर हमारे पंकत जी ने रफिक भाई ने मिल के पुरे भाज़ब के कारेगरता ने यह मैदान मी मनाया और पीज भी बनाया है अर्फाइ असब खिलाडियों को इतना ही बोलूँगा कि मैदान यह आपसों को सबको बचाना है और मैदान के लिए आपनों लड़ना आया है कोई पख्शने कोहीं ने सब मैदान में आकर खेलते हैं हम तो रहिसी है क्यभलते हैं कि हम भाजब के जेंड़े markets Hierica harvin ऑके खेले सब्सक्राइबjes इतने आपको आशास्वदी देता हूँ जितने खिलाड़ी है उनको में बहुत बहुत शुब काम नहीं देता हूँ अगर भारती जंदा पार्टी की बात करें तो भारती जंदा पार्टी के बैनर तले यहां युवाओं को जोडने का काम किया जा रहा है हमारे साथ रफिक ज पहली बात तो में आयोजक मैं नहीं मेरे बड़े भाई पंकर सुराना है जिन्होंने हर साल इस मैदान पर इस साल में यहां कैसा होता है कि टोटल सतर टीम हैं चीता कैम के अंदर यहां किर्केट एक ऐसा जुनून है किस काफी यंग लोग यहां बहुत से बड़े-बड़े खिलाडी यहां केल कर चीता कैम में चीता कैम से ही इंडियन प्रीमियर लीग आई पील में राहिल शेग जैसे लोग खिले हैं तो बड़े-बड़े खिलाडी भी यहां से गए पहले टेनिस क्रिकेट में ही खिलके गए तो इसी तरह से यह एक मैदान हमारे पास बचा है उस में काफी सालों से हर टूर्णामेंट होते साल में तीन से चार टूर्णामेंट होते या तो दो होते तो उसमें हमेशा से क्या होता है कि ग्राउंड की सफाई यह नहीं होती क्योंकि जितना भी टाइम उसमें लगता है पैसे लगते लोग यह सोचते कि यह खर्चा क्यू कर प्रेटिम हैंग लेकिन हमको से अच्छी टारामेंट रखना है टो इसी कारण के वज़े से हमने यह टॉरनामेंट और गना ऑट सीरा गणे को बचाना होगा और इसने सुरज़चा करनी होगी इसकी देखभाल करनी होगी आई उसकतिनगर बिधान सेभा कि मात रेक भारती जंदा पार्टी का इसी नगर से उइका है उनसे जानते हैं यहां पर मैंच चीटा केम और भारती जंदा पार्टी के लिए काफी एक सर्चा की विसे प्रिया नियूज मुंबाइ